असलाम अलेकुम नाजरीन वेलकम टू एन अधर वीडियो कैसे हैं आप मैं हूँ फैजान और आप देख रहे हैं गार्मेंट टेकनीक्स दोस्तों आज किस वीडियो में हमारा जो टॉपिक है वह है कैवलर से त्यार की गई शर्ट्स और जैकेट से मतलिक जो के अपारल इंड डेनम की जो शर्ट और जैकेट होती है वह अgrassी फैब्रिक में पहनी जातीक इस्तमाल की जाती है और इस वीडियो का तो इसको लाइक और शेर कीजिएगा और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ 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 में लगी बैल आइकोन को दुबाना बिल्कुल भी मत बूलिएगा ताके मेरे न्यू वीडियो के नॉटिफिकेशन बरवक्त आप लोगों तक होईते रहें और यूट्यूब क से त्यार की गई जैकेट और शेर्ट के मुतालिक जी तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उमीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे दोस्तों यह जो वीडियो है यह कैवलर से त्यार की गई यानि कैवलर का इस्तमाल करते हुए त्यार की गई शेर्ट और जैक चीजें होना बहुत बहुत जरुरी हैं वो आज हम मिटस में डिसकस करने जा रहे हैं तो क्वबुलर एक फाबरीक है और एक ऐसा फाबरीक है जो Import का जैbumps कलर जो है वह ज्यादा तर आथे ले का आप देखने को मिलेगा वैसे तो इसमें और भी किलर्टी की kategories हो सकती हैं, लेकिन फिर भी आप इसको ज्यादा तर yellow किलर से ही पहचाणेंगे, इसमें green और yellow भी हो सकता। कारडूरा और kevler के mixing हो सकती है, इसके इलावा black kevler भी हो सकता है, तो इस तरह से और भी color के kevler स्तियार किये जा सकते है यानी kevlar fabrics लेकिन ज्यादा तर आपको कैफलर जो है वह यलो कलर में ही नज़र आएगा इसमें फिर कॉलिटी जाती ते मैं कैफलर के fabrics और उनकी कॉलिटी पर एक अलग वीडियो आपके लेकर रह ताके जो लोग कैफलर के फैबिक को समझना चाते हैं उनके लिए काफी इंफरमिशन कठी कर लूँ दोस्तों कैवलर से त्यार की गई शर्ट और जकिट के अंदर कैवलर का तो इस्तमाल होता ही है लेकिन उसके साथ साथ लाइनिंग का जिसको पीसी लाइनिंग यानि प्लियूस्टर कॉटन लाइनिं दोस्तों इससे पहले मैंने एक वीडियो त्यार कियो ही है जो के कैवलर जीन्स पर थी उसका लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में एड़ कर दूंगा उस वीडियो को देखें उससे भी आपको काफी ज्यादा फाइदा हासिल होगा क्योंके वह कैवलर डैनम पैंट से हमुआ होता है यानीे एक से ज्यादा फैब्रिक इस्तमाल किये जाते हैं तो हम उससे क्या कहिंए के टू atéBear carmenAD जिए उससे ना चाहें तो इसको mono layer garment बोलेंगे यानि के single layer garment तो दोस्तों बहासानी आप समझ की होंगे के garment के अंदर एक से ज्यादा जब fabric लगाए जाते हैं तो जितने fabric अंदर लग रहे हो तो उतने ही लेयर का यानी एक दो तीन लेर का गार्मेंट उसको बोला जयता है दोस्तों ये तो हो गया कि कितने लेर से त्यार किया जाता है अब हम बात कर लेते हैं कि जैकट या शर्ड के अंदर कौन कौन सी और चीजें भी होना जरूरी होती हैं और यह गार्मेंट किस लिए होता है सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि किस लिए होता है यह जैसा कि मैंने आपको बताया कि बाइकर्स जीन्स होती है यानि बाइकर्स जो के बाइक राइडिंग करते हैं रेसिंग करते हैं उन अफराद या उन लोगों के लिए ये खास तोर पर गार्डमेंट त्यार किया जाता है जो के बाड़ी की प्रोडक्शन के लिए होता है कि खुदाना खासदा अगर कोई एकसिडेंट हो जाता है यहां फिर वो गिर जाते हैं अपनी बाइक से किसी भी सूरत है तो उनको ज्यादा तर अपनी बाड़ी की प्रोड़क्शन के लिए वो गार्डमेंट सेफ कर सके जहां तक हो सके अगर आप वो शिर्ट या जैकिट का इस्तमाल नहीं करते तो बहुत जिएदा स्वेयर किसम की प्रॉब्लम आ सकती है यानी आपको फ्रैक्टर की प्रॉब्लम आ सकती है आपको रगड यां खराज यहां मेजर इंज्डरि ओसकती है तो इन चीजों से बचने के लिए इस गर्मेंट को डिजाइन किया गया है गार्मेंट के अंदर जैकिट और शि्र्ट के अंदर 5 आरमर वो मोजूद होते हैं जो के 2, पुरी कमर को कवर कर रहा है to ya 5 आरमर जयकेट और शिर्ट में धोना जरूरी हैं जो के वाईक राइडिंग करते हैं इनके मुतलिक भी मैं आपको डीटेयल से बताने की कोशिश करूँगा किसी और वीडियो में कि यह जो आर्मर है यह कितनी किसम की होते हैं यह पिर यह दिखने में किस तरह के नजर आते हैं और इन से क्या-क्या आपको मजीद फाइदा हासिल होगा और आप इसको कहां-कहां इस्तमाल कर सकते हैं के दोर पर आपका जो शूल्डर का आर्मर है यह पिर अल्बो का आर्मर है वह कहां पर इस्तमाल मजीद हो सकते हैं या नहीं तो इन चीज़ों के मतलिक भी मैं आपको डिटेल से बताने की नेक्स वीडियो में कोशिश करूंगा दोस्तों यह जो गार्मेंट है जैकेट और श जाता मुक्तलिफ गार्मेंट में जो के आप रोजमरा के लिबास इस्तमाल करते हैं पैंट है शिर्ड है जकेट है लेकिन क्योंके यह बाइकर्स जीन्स यानि स्पोर्ट्स गार्मेंट है तो इसके लिए स्पेशल लेबल्स इस्तमाल किया जाते हैं क्योंकि इनके अंदर क किसी लाइनिंग और आर्मर का इस्तमाल किया जाता है तो यह अपने नौईयत के अलग और स्पेशल गार्मेट होते हैं इसलिए इनको वाज़िय करने के लिए किस क्वालिटी का और किस क्याटेगरी का यह गार्मेट है तो उसको भी लेबल लगाना होता है तो दोस्तों मैं करता हूं कि आज किस विडियो में आपको कैवलर से टयार की गई शर्ट और जैकेट के मुतलिक काफी इंवरी पसंद आी होगी अगर आपको यूडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेर कीजिएगा और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ में लगी बैल आइकन को दुबाना बिलकुल भी मत भूलेगा और इसके अलावा दोस्तों यूट्यूब फेस्बुक पेज टिक टॉक और स्नैक वीडियो पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं तो दोस्तों मैं मिलूँगा आप से इसी तरह के एक इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिए इजासत मैं हूं फेजान असलाम अलेकूम